विश्व भर में फैली नोवल कोरोना वायरस की बीमारी को मात देने में सरकार की मदद करें। आप सभी से अनुरोध है कि भारत सरकार द्वारा लागू किए गए लॉकडाउन को गंभीरता से फॉलो करें। इसके अधीन आए सभी आदेशों का पालन करें। हम एकजुट होकर ही इस बीमारी को हरा सकते हैं। घर में रहें, स्वस्थ रहें। तो दोस्तों, किडनी के पेशेंटों की एक बहुत बड़ी दिक्कत ये होती है कि उनकी परेशानियां हेल्दी इंसान नहीं समझ पाते। दरअसल किडनी की बीमारियां बाहरी रूप से नहीं दिखती हैं और लोग ऐसी ही बीमारियों को जज कर सकते हैं जो बाहरी रूप से दिखती हों, जैसे कि हड्डियां का टूटना वगैरह। पर चूंकि किडनी की बीमारियां अंदरूनी बीमारियां होती हैं, इसलिए अगर पेशेंट बाहर से भी सेफ दिख रहा हो, बाहर से भी हेल्दी दिख रहा हो, तो अभी अंदर से वह बहुत परेशानी में रहता है। इसी वजह से ज़्यादातर किडनी के पेशेंट ये चाहते हैं कि उनके आसपास के लोग उनकी परेशानी को समझें। ऐसी कई सारी बातें हैं जो ज़्यादातर किडनी के पेशेंट अपने आसपास के लोगों को समझाना चाहते हैं, पर वो ऐसा कर नहीं पाते। उन्हें हमेशा ये लगता रहता है कि उनके अलावा कोई ये समझ नहीं पा रहा है कि वो इमोशनली और फिजिकली कैसा फील कर रहे हैं। चलिए आपको बताते हैं चार ऐसी चीजें जो एक किडनी का पेशेंट हमेशा सोच रहा होगा कि उसके आसपास वालों को भी पता हो। सबसे पहली चीज तो है कि किडनी की बीमारी एक बहुत ही थकान और परेशान करने वाली बीमारी होती है। किडनी की बीमारी के साथ एक अलग ही तरीके की थकान आ जाती है और ये थकान कब आ जाएगी आपको इसका पता नहीं होता। किडनी की बीमारी के दौरान आपका दिन अच्छा भी हो सकता है और आपका दिन बुरा भी, ये आपके सो के उठने पर ही निर्भर कर जाता है। कभी कभार तो आप बिल्कुल फ्रेश उठेंगे और कभी कभार तो आपको अपने बेड से उठने का दिल भी नहीं करेगा। कुछ ऐसे ही दिनों में किडनी के पेशेंटों को ज्यादातर सोने का ही दिल करता है। लोग समझते हैं कि वो लेजी हो गए हैं, पर वो लेजी नहीं होते, बल्कि उनका शरीर बहुत ही कमजोर हो गया होता है। दिन के उठते साथ ही उनका एनर्जी लेवल इतना कम होता है जितना आदमी का पूरे दिन गुजारने के बाद होता है। किडनी के पेशेंट के परिवार वालों को ऐसा लगता है कि उनका किडनी का पेशेंट हमेशा थकान का बहाना करने लगता है और ये सिर्फ एक मानसिक स्थिति है, जबकि ऐसा नहीं होता। किडनी के हर पेशेंट की एनर्जी लेवल बहुत ही कम हो जाता है। दूसरी चीज जो आपको किडनी की बीमारी के बारे में जानने की जरूरत है वो ये कि जो जैसा दिखता है वैसा होता नहीं। किडनी की बीमारी के कोई फिजिकल सिम्टम तो होते नहीं, इसलिए दोस्तों को, साथियों को ये पता नहीं चल पाता कि पेशेंट कैसा फील कर रहा है। अगर वो ओके दिख रहे हैं इसका मतलब ये नहीं है कि वो ओके फील कर रहे हैं। अगर उनका चेहरा अच्छा दिख रहा है इसका मतलब ये नहीं है कि वो इमोशनली भी अच्छा फील कर रहे होंगे। ज़्यादातर किडनी के पेशेंट अपने चेहरे में ऐसा दिखने भी नहीं देते कि वो अपनी किडनी की बीमारी से परेशान हैं, पर दरअसल में उनका दर्द वो खुद ही जानते हैं। तीसरी चीज़ ये है कि किडनी के पेशेंटों को बहुत ही दर्द होता है। अब देखिए, आप ये तो जानते ही हैं कि आप दूसरे का दर्द महसूस नहीं कर सकते, पर यह ज़रूरी है कि आप अपने किडनी के पेशेंट का दर्द समझें ज़रूर। किडनी की बीमारियां और किडनी की बीमारियों को संभालने के लिए किए गए ट्रीटमेंटों की वजह से एक पेशेंट काफ़ी दर्द में रहता है, ये दर्द कभी नहीं रुकता। चौथी चीज़ जो आपको जाननी ज़रूरी है वो ये कि किडनी के पेशेंटों का एलोपैथी में कोई भी इलाज नहीं होता। किडनी की बीमारी एलोपैथी में लाइलाज है, यानी कि आपके किडनी के पेशेंट के दिमाग में हमेशा यही चलता रहता होगा कि जल्द ही उसकी मौत भी हो सकती है, क्योंकि किडनी की बीमारी का कोई इलाज है नहीं। इसका मतलब कुछ ही दिनों बाद उसकी किडनियां पूरी तरीके से काम करना बंद कर देंगी और वो मौत का शिकार हो सकता है। ये मौत का डर आपके किडनी के पेशेंटों को हमेशा सताते रहता है। तो आखिर आप अपनी किडनी के पेशेंट के लिए क्या कर सकते हैं? क्या सिर्फ आप बैठे बैठे उन्हें परेशान होता हुआ देखते रहेंगे? जरूरत यह है कि आप अपने परिवार के सगे संबंधी, अपने दोस्त या फिर ऐसा कोई भी जिसे किडनी की बीमारी हो चुकी है उसे कर्मा आयुर्वेदा के बारे में बताएं। कर्मा आयुर्वेदा एक ऐसी संस्था है जिन्होंने पिछले कई दशकों में पैंतीस हजार से ज्यादा किडनी के पेशेंटों की किडनी की बीमारियों को जड़ से उखाड़ बाहर फेंका है।